तो आज मेरे लिए एक special day है असाम इस पर world record हमारा train विश्वनात चाली से रवाना हो चुका है और रिख सकते हैं हमारा seat ऐसा कुछ है 1,2,3 प्रब्लेम होगा नेक्स तैम हमें यह देखना तो आज मेरे लिए एक special day है इस भी हूँ मैं जा रहा हूँ शिप्षागर आप लोग को दिखाने बी हूँ इन शिप्षागर और कुछ प्लेस भी दिखाने की कुशिश करूँगा तो मैं जा रहा हूँ बाइट्रेंड स्टेशन मेरे पिछे हैं तो चलिए चलते हैं फाइनली मैं आचुका हूँ विश्वनाचारली स्टेशन जहां से मैं दिब्रुगर के लिए ट्रेन लूगा तो कि विश्वनाचारली से शिप्षागर कोई भी ट्रेन नहीं जाता है तो मैं जाओंगा विश्वनाचारली से डिब्रुगर और डिब्रुगर से मैं है 1238 और हमारी ट्रेन है 137 जो कि विशना चारली से डिब्रोगोर जाएगा तो अभी बजा है 132 और हमारा ट्रेन आही रहा है स्टेशन से अभी एनॉंस किया है कि हमारा च्रेन आ रहा है और हम लोग जा रहे हैं स्टेशन के तरफ बहुत रुपने के बाद फाइनली हमारा ट्रेन आ चुका है तो फाइनली हमारा ट्रेन आ चुका है और हमारा यह है ST4 तो चलिए चड़ते हैं फाइनली मैं ट्रेन में उठ चुका हूँ और यह देख सकते हैं हमारा सीट ऐसा कुछ है 123 और यह है मेरा सीट हमारा ट्रेन विश्वनाद चार्ली से रवाना हो चुका है और मेरा सीट भी मुझे मिल चुका है और कुछ ऐसा विश्वनाद चार्ली से हम लोग रवाना हो रहे हैं तो डिब्रुगर तो टाटा कर देते हैं विश्वनाद चार्ली को भाई भाई विश्वनाद चार्ली तो यह जो हमारे सफर होने वाला है यह होगा 5 आवर्स के लिए यहां पे मैं इसबार करने बाला हूँ आप लोग उझाने बाला हूँ कुछ प्लेस है इससे कि आप लोग को पता होगा आसाम इसबार वालड रेकोर्ड बनाने के लिए सरु संद्या स्टेडियम में ऐसेलिब्रेट करने बाला है जहां कि 11,000 प्लास दांसर्स असरुसत जाए स्टेडियम में बीहु डान्स करने वाला है वी भुलिया, वहां पे मैं कोभर ली कर पाया, इस बार जो इस बार सित्सागर है, सित्सागर का कुछ जो historic place है, सित्सागर को असाम का historic place की माना जाता है, जो सित्सागर का beauty है, जो सित करने वाला हूँ, और सित्सागर में बीहु के से बिता है, वो भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, तो अभी में अपने seat में बैठ चुका हूँ, और ऐसा कुछ, सबसे उपर वाला है मेरा seat, तो अभी बाज रहा है 153, अभी भी हमें और 5 घंटा इस प्रेन में बिता अभी हम पहुचे हैं, तो अभी हम पहुचे हैं, मिजबर गंग, क्रोज करके बेदेती में पहुच गया है, अभी बजा है 2-8 और हमें और 4 घंटा इस ट्रेन में बिताना पड़ेगा, उसके बाद हम लोग पहुचेंगे डिबरुगार में, तो 4 घंटा क्या करेंगे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, करदा यहाँ पे रेडी है, और तो करना कुछ नहीं है, बस सो जाना है अराम से, और थोड़ा रेस्ट करते हैं, पर इस फियर की अगर मैं बात करूँ, हमें शोना चाली टू डिबरुगार पड़ा है 423 विट्स तर्विस चर्च एंड सम टैक्सेस, क्योंकि हम लोगों ने ओनलाइन टिकेट बुक किया थ तो अभी हम पहुचे है ध्यमाजी स्टेशन और ध्यमाजी स्टेशन से अभी भी हमें चाहिए और एक घंटा दिबरुगार पहुचने के लिए तो गाइस फाइनली हम पहुच गया है ध्यबरुगार स्टेशन जो कि हमारा एंड पॉइंट है जानी वाई ट्रेन और इसके बाद हम ध्यबरुगार टू शिप्शागर जाएंगे बाइपास तो फाइनली चार घंटे कुछ मिनिट सफर करने के बाद हम पहुच गया है ध दिबरुगार में ही रहने वाले हैं और कल सुबह हम लोग निकल जाएंगे शिप्शागर के लिए देखते रहे हैं में चो राइडर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में तिल देन बाबाई